हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। दोस्तों आप लोगों को बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हमारे YouTube channel पे 10,000 से भी ज़्यादा फैमिली मेम्बर्स हो गए हैं, यानी कि 10,000 लोगों ने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब किया है और जिन लोगों ने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब किया है उन लोगों को धन्यवाद, और ऐसे ही अपना प्यार दीजिए हमारे और वीडियोस पर भी। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपको बना के दिखाने वाले हैं एक smoke fountain. दोस्तों ये डिज़ाइन तो थोड़ा पुराना ही है, जो नाग Shivling smoke fountain हम बनाते हैं ये वही है, बस इसका साइज़ थोड़ा सा हमने बड़ा कर दिया है। क्योंकि दोस्तों आप लोगों में से बहुत सारे लोग हमें कमेंट करते हैं कि भाई ये हमें ख़रीदना है तो आप हमारे लिए बना दीजिए। आप लोग भी इस तरह की smoke fountain ख़रीदना चाहते हैं हमसे तो नीचे एक डिस्क्रिप्शन में आपको Instagram का लिंक मिल जाएगा, तो उससे आप वहाँ से हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको ये बिग साइज़ का नाग smoke fountain बनाना सिखाते हैं।
सो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे M seal ले ली है, आप देख सकते हैं, और ये 100 ग्राम M seal है और इसके अंदर कुछ इस तरह के दो मटेरियल निकलते हैं और इनको आपको मिक्स करना होता है और आपको अच्छे से मिक्स करना होगा जब तक कि ये पूरे ब्लैक ना हो जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने थोड़ा सा पार्ट इसका जो है काट के थोड़ी सी M seal अलग रख दी है और बाकी का हम यहाँ पे जो आधार होता है Shivling का आधार वो बना रहे हैं। तो यहाँ पे आपको थोड़ा थोड़ा सा पानी अपने हाथों पे लगा लेना है, क्योंकि दोस्तों अगर पानी नहीं लगाएंगे तो ये जो M seal होती है वो थोड़ी सी चिपकती है आपके हाथों में और आपका जो मॉडल आप बनाएंगे कोई भी वो सही से नहीं बनता है। और इस तरह से आपको ऊपर जो है इस तरह से फैला देना है, एक प्लेट टाइप में बना लेनी है और नीचे चिकना करते हुए इस तरह से आपको एक गोल इस तरह की छतरी टाइप की जो है तैयार करनी है। और इसको नीचे रखते हुए और इसके जो किनारे हैं वो थोड़े थोड़े से उठा देने हैं और एक साइड में आपको इसका जो फ्लो है वो नीचे की ओर इस तरह से बना देना है, जैसा कि Shivling में होता है। और दोस्तों जो हमने M seal रखी थी थोड़ी सी और उसकी हम एक प्लेट बनाएंगे, एक लेयर इस तरह की गोल बना लेंगे। और दोस्तों इसमें भी थोड़ा सा पानी लगाएंगे क्योंकि ये दोस्तों अभी हाथों में चिपक रही है। और इस तरह से बनाने के बाद में जो हमने आधार बनाया है और इसके नीचे हम रखेंगे आधार के, जिससे कि इसे थोड़ा सा सपोर्ट मिले, ये एक स्टैंड का काम करेगा। और दोस्तों उसके बाद में यहाँ पे हमें और M seal ले लेनी है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने जो टोटल 2 पैकेट M seal का यूज़ किया है और इस तरह से एक लिंगम बना के इसके सेंटर में हम रख देंगे। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे हम नाग देवता बना रहे हैं जो नाग होते हैं और इन्हीं के मुंह से हम स्मोक निकालेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जिस तरफ आपको पूंछ बनानी है उस तरफ इस तरह से आपको पतली M seal रखनी है और जिधर सिर बनाना है और नाक का फन बनाना है उधर थोड़ा सा मोटा M seal रखेंगे और इसको दबाते हुए कुछ इस तरह से हमें नाक का फन तैयार करना है।
तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमने इसको दबा दबा के नाक के फन का शेप दे दिया है। और दोस्तों अब यहाँ पे हमें इनके मुंह से होते हुए ऊपर की ओर जो है एक सुराख करना होगा। दोस्तों ये सुराख आप किसी भी नुकीली चीज़ से कर सकते हैं और ये होल थोड़ा सा बड़ा ही होना चाहिए जिससे कि स्मोक अच्छे से अंदर फ्लो कर सके। और आपको इनका जो मुंह है वो थोड़ा सा सही कर देना होगा। और फिर बाद में ये जो हमने सुराख करने के लिए अंदर लगाया हुआ है इसे निकाल लेंगे और ये सुराख बन जाएगा इस तरह से। और अब दोस्तों यहाँ पे हम फाइबर स्टोन यूज़ कर रहे हैं आंखें बनाने के लिए। और यहाँ पे आंखें बनाने के लिए थोड़ी सी हम जगह इसमें बनाएंगे, पहले से थोड़े थोड़े से सुराख करेंगे और इसी में जो फाइबर स्टोन है उन्हें हम फिट कर देंगे और ये ऐसे ही चिपक जाएंगे। और हल्का सा प्रेशर हम लगाएंगे तो ये अंदर की ओर चले जाते हैं इस तरह से और ये फिक्स हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये नाक जो है बनकर तैयार हो चुके हैं। और अब हमें Shivling पे इन्हें बिठाना है कुछ इस तरह से। और अगर आपकी M seal अभी सूखी ना हो, लचकदार ज़्यादा हो, तो आप लोग थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। और जब आपकी लास्ट स्टेज में जब M seal सूखने की हो आप तभी ये काम करिएगा बिठाने का। और इस तरह से आपको जब M seal hard होने लगे तब इस तरह से कोई भी चीज़ का सहारा देकर आपको इसे बिल्कुल स्टेबल एक जगह स्थिर रखना होगा और इसे लगभग 10 से 15 मिनट सूखने देना होगा। और 10-15 मिनट के बाद ये सूख जाएगा, आप देख सकते हैं। और उसके बाद ही में हमें जो यहाँ पे कलर करना है। यहाँ पे हम जो कलर यूज़ कर रहे हैं वो ब्लैक एक्राइलिक कलर है और इसे हम अच्छे से पूरे अपने Shivling पे जो है इसको कलर कर देंगे। और ये कलर थोड़ा सा सूखा सूखा ही आप रखिएगा, ज़्यादा कलर मत लगाइएगा दोस्तों। उसके बाद में हम यहाँ पे वार्निश इस्तेमाल करेंगे लगभग 10 से 15 मिनट सूख जाने के बाद में। और ये दोस्तों ये वार्निश है, ये आपके मॉडल में शाइनिंग लाता है। ये आपको दोस्तों पेंट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। आप क्लियर वार्निश बोलिएगा तो वो आपको दे देगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम यूज़ कर रहे हैं वार्निश अपने जो Shivling है उसमें शाइनिंग लाने के लिए। तो यहाँ पे इसको पूरा कवर कर देना है दोस्तों। और उसके बाद में यहाँ पे हम जो त्रिनेत्र बनाएंगे और तिलक करेंगे यहाँ पे कुछ इस तरह से। हमने यहाँ पे वाइट और रेड कलर का यूज़ किया हुआ है, तो आप देख सकते हैं। और दोस्तों हम जो Shivling smoke fountain वगैरह बनाते हैं तो उसमें कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि ये बनाना गलत है, तो आप लोग दोस्तों हमें राय नीचे कमेंट में ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों ये एक सिर्फ क्रिएटिविटी है, एक क्राफ्ट आइडिया है।
तो आप लोग हमें ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों Shivling बन चुका है और अब यहाँ पे हम धूपबत्ती तैयार करेंगे जो इंसेंस कोन होती है, backflow इंसेंस कोन। तो यहाँ पे धूपबत्ती की हमने एक स्टिक ले ली है और उसे अच्छे से मसल लेना है और मसलने के बाद में एक छोटा सा कोन बना लेना है जो ट्रायंगुलर शेप में होता है और नीचे से इसमें कोई भी नुकीली चीज़ डाल के और इसको अंदर से खोखला कर देना है। और खोखला करने के बाद में कुछ इस तरह का दिखेगा और आपको इसे जला देना होगा। और जलाने के बाद में आप यहाँ पे ऊपर नाक के ऊपर जहाँ पे हमने सुराख बनाया था वहाँ पे रख देंगे इस तरह से। और आप देखेंगे थोड़ी ही देर के बाद में इससे स्मोक आना चालू हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी स्मोक थोड़ा सा कम है और जैसे जैसे धूपबत्ती नीचे की ओर जलती हुई आएगी वैसे वैसे इसका स्मोक भी जो है बढ़ता रहता है। आप देख सकते हैं ये कितना ही ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। और दोस्तों आप लोग भी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अगर आप लोगों को ख़रीदना हो तो आप हमसे Instagram पे संपर्क कर सकते हैं और आप अपनी राय भी हमें नीचे कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे।
सो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और फिर शेयर कर दें। तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों ऐसे ही हम नई नई वीडियोस लाते रहते हैं। तो हमारे यूट्यूब चैनल पे और भी बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं जिससे कि आप कुछ नया सीख सकते हैं। तो आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर चेक कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।